तो आज का जो वीडियो का टॉपिक है बहुत ही साथ इंपोर्टेंट है आप सारे गेमर्स लोगों के लिए क्योंकि आप लोग जब गेम खेलते हैं आपको डेफिनेटली कभी ना कभी ऐसा जरूर लगा होगा कि आप गेम का साउंड अगर आप लोगों तक अच्छी तरह प ठीक-ठाक ऻूज़के एर आपका गेम का परफॉर्मेंस तीन से चार गुना बहतर हो सकता है है इटफोन और यहिएट भीदो वुआ सूझ помог PUBG Mobile मतलब भई इसे PUBG Mobile नहीं मैं सारे गेम्स की बात कर रहा हूं मतलब गेमिंग के लिए headphone and earphone इन दोनों में से कौन सा बहतर है इस वीडियो में यही जानने वाले है वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक important बात आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि यह वीडियो बनाने के कि वीडियो को मतलब बिलकुल स्किप मत करना क्योंकि आप लोगों को शायद कोई पार्ट समझ में आये वीडियो की तो यार थोड़ी घरबर हो सकती हूं आप लोगों को समझ में नहीं मतलब इतनी महनत से हमने वीडियो बनाए फिर यार आप लोगों को समझ में नहीं तो मैंने गेमिंग के लिए मेरे को जो तीन हेड़फोन सबसे बेस्ट लगे वो मैं बताने वाला हूं और वीडियो के आखिर में मैं आपको बताने वाला हूं लेकिन इससे पहले आप लोग देख लो कि आप लोगों को कौन सी चीज़ खरीदना चाहिए एरफोन या हेटफोन तो गाइस एरफोन एड़ हेटफोन के दोनों के अपने अपने प्रोज और खॉन्स हैं तो यार यह definitely earphone की सबसे अच्छी बात होती है और दूसरा जो earphone का pro है वो होता कि इसके price तो यार earphone का price headphone के मुकाबले थोरे बहुत कम होते है और यह भी इसका एक बहुत अच्छी बात होती है ताकि आर आप लोग बहुत easily से खड़ीद की game खेल सकते हैं तो चलिए आप बात कहते हैं headphone के pros की यार headphone के भी अपने pros होते हैं तो headphone में सबसे अच्छी बात जो आप निकल के आती होती है how headphones blowing बहुत जाद अच्छी तरह optimize hoते हैं brighten gaming के लिए मतलब headphone quandable बहुत जाद़ optimised होते में भी gaming के लिए आप specialized gaming के लिए headphones आप बहुत easily खड़ीच सकते हैं तो यार headphone की ही सबसे अच्छी बात होती है and second बात होती headphone की headphone की प्राइस अगर आप ठीक से headphone research करके खड़ीचते हैं तो headphone में भी आपको काफी अच्छे price range देखने को मिल जाएगी जिससे कि आप बहुत easily कम, मतलब कम budget में भी आप अच्छा headphone खड़ीच सकते हैं तो guys ये तो गए है headphone and earphone के pros, अब बात करते हैं इनके cons के बारे में definitely pros हैं तो इनके cons भी होंगे ही तो यार earphone की cons के बारे में बात करें तो earphone का जो सबसे, मतलब गलत बात होती है, होती है कि यार earphones इतने अच्छे gaming के लिए optimized नहीं होते हैं मतलब अगर आप ठीक ठाक research के अलावा earphone खड़ीद लेते हैं तो यार वह आपको इतना अच्छा gaming performance नहीं दे पाते हैं क्योंकि यार earphones आवा भी गाने सुनने के लिए वगरे यह सब कान के लिए इस्तमाल होते हैं लेकिन इसमें भी आपको tension करने की बात बिलकुल नहीं है क्योंकि वीडियो के आखर में मैंने जो तीन earphone की बात की है वह एकदम gaming के लिए optimized है and based earphone है तो यार वहां पे आप आके बंद करके उनके खरीज सकते हैं तो चलिए अब बात करते हैं headphone के बारे में headphone के भी अपने cons होते हैं क्योंकि यार headphone की सबसे गलत बात यह होते है कि headphone का weight तो यार headphone इतने अच्छे light weight नहीं होते लेकिन again मैं हुई बात बताता हूँ कि इस वीडियो के आखिर में मैंने जो headphone की बात की है तीन headphone की बात मैंने की है और ओ headphones भी बहुती ज़ादा light weight है वही सब मैंने देखके ओ headphone choose किये है तो यार headphone की light weight ना होने की बज़े से क्या होता है कि कभी कबार जो आगर आप लोग ठीक से ना देखके headphone करीद लेते है मतलब समझो कि यार आप लोग ने ना देखके एक बहुत हेवी headphone करीद लिया तो होता ही है कि आप लोग अगर जब लंबा gaming session करते है तो उसमें बहुत ज़्यादा problem हो जाता है मैंने तो ऐसे भी headphone देखे हैं जो कि इतने ज़्यादा भारी होती है कि उससे आदे से एक घंटा gaming में भी बहुत ही ज़्यादा problem हो जाती है तो इस तरह के headphone से तब करते ही लंबी gaming session किसी बहालत में नहीं कर सकते है इतने सारे pros and cons देखने के बाद आप लोग अपने आप में समझ रहे होंगे कि आपके लिए headphone य य earphone यह यह दोनों में से कौन सा बहतर ही नहीं मैं तो यह कहता हूँ कि अगर आप लोग hardcore gaming करते है घर पे बैठ के गेमिंग करते है तो यार आपके लिए headphone एक अच्छा option है जब कि अगर आप लोग इतने hardcode gaming नहीं करते हैं बाहर भी निकल की gaming करते हैं घर के बाहर gaming करते हैं कभी कबार तो यार इस हालात में आपके लिए earphone बहतर option होगा तो यार इसाब बात करते हैं आपको कौन से earphone या headphone खड़ीदना चाहिए तो गाइस मैं पहले ही बताता हूँ कि यह वाला research जब हम कर रहे थे कि headphone या earphone दोनों में से कौन सा best है gaming के लिए तब यार हमने बहुत ही जादा क्वंटिटी में earphones and headphones ट्राइ कर रहे हैं ते gaming के मामले में जो जो brands बहुत जादा मशूर है बहुत जादा मशूर है गेमिंग के earphones and headphones बनाने में उन में से हमने जादा तर brands को चेक किया and guys यह सब तो मैं नहीं खड़ीच सका के लिए so यार मैंने अपने friends से लिए and ऐसे करके भई हमने बहुत जादा quantity में चेक किया and अभी में जो suggestion आप लोगों को बताने वाला हूँ 3 earphones and 3 headphones के बारे में इससे जादा बहतर gaming earphones अभी market में available नहीं है मतलब मैं directly बताना हूँ इससे जादा बहतर हम earphones आपको market में साइद ही मिले and लेकिन यार gaming के मामले में बता रहा हूँ मैं music के मामले में सारे इतने अच्छे नहीं होने बाले definitely मैं gaming के बारे में बात कर रहा हूँ so let's check out by कौन से कौन से earphones and headphones के बारे में हम बात कर रहे है लेकिन इससे पहले एक बात और बता दो कि यार अगर आप लोगों से earphones and earphones खड़ीदने है यार आपको देखना भी है तो यार डिस्क्रिप्शन में सारे earphones and headphones के link हमने दे दिया है and सारे prices भी वहाँ पर आपको मिल जाएंगे Amazon के अंदर so यार चेक आउट जरूर से कर लेना तो चलिए बात करते हैं पहले earphones की तो यार मैंने पहले आपको बताया की earphones इतने ज़्यादा gaming optimized नहीं होते लेकिन यहाँ पर हमने ढूंट के निकाले हैं तीन ऐसी earphones जो कि यार fully gaming optimized and gaming के लिए ही बने है जिससे के आपको जादा से जादा बहतर ही गेमिंग का performance देगने को मिलेगा यहाँ पर पहला यह यहरफून आ रहा है निकल के वह आ रहा है Realme के तरफ से Realme Earbuds 2 Realme Earbuds 2 के वह सबसे अच्छी खासी आता है कि यह बहुत ही जादा light weight होने की बज़े से आप अगर लंबे gaming sessions करते हैं तो इसमें आपको काफी जादा help मिलेगा तो इस बात करें अगर मेरी तो यार मैं तो काफी जादा लंबे gaming sessions करता हूँ तो यार मेरे लिए तो यह रहल में का Earbuds काफी जादा helpful है और मैं तो इससे काफी जादा खेलता हूँ तो बात करते हैं अगले एरफोन की तो यह अगला एरफोन प्लेक स्टोन की तरफ से निकल कर आ रहा है अगर आपको प्लेक स्टोन के बारह में नहीं पता तो फ्लेक स्टोन जे-, पन एक कम्पनी है जो कि यह इंता है तो या इस एरफोन की बारह मैं पहले एक वर्णिंग आप लोगो को दे देना चाहता हूं क्योंकि यह एे एरफोन पहन कि आप कभी भी music या फिर मतलब songs वगेरा यह सब नहीं सुन पाऊगे मतलब इससे मतलब वो satisfaction आपको नहीं मिलेगा music और song यह जो एए एरफोन से इसपेशली गेमिंग के लिए optimized इंड भाइ इससे सिर्फ आप gaming पर हो वाला फूकुस कर सकते हैं आप लोग फता है गेमिंग की ही मतलब चोटे चोटे जो यार मतलब online होते हैं मतलब फूटः वगेरा नैट फेक्रिकनि क्या अवाज इव अगेरा यह सब 61 चोटे जो बैंड यह यह बता रहा हुँ बढ़के एक हैं मतलब ऑसम है तो यहां पर यह जो यह एरफोन है इसका भाई मैंने गेम प्ले भी रिकॉर्ड किया है टो यह जरूर से देख लेना इस वीडियो को देखने के बाद गाईस यह जरूर सेदेखने के बाद अब करते हैं हमारे हैटफोन के रेकॉमेंडेशन के बारे में कि हैटफोंज कि हीटफोन की बात करें आथचानी कारा कशमिक बाइट के देखा है। तो में लेच binds के भी हैं काफिक बाइत को आदे काफिनों के भी क्षाग के विखल मार्केम अवेलेबल हैَ हमने लग लग-प्फ़ साड़े को अडिया को ठ्याइक है सब्सक्राइños को सबस्क्राइधन को झाते है हैं ले मैंघ को अंदेशना लैट उनकते हैं एंड मेरे को लिटरली काफी मजाया इससे खेल के एंड या इस हेड़फोन का नाम अगर आप देखागे तो यह जी एस 410 है मतलब यार कॉस्मिक बाइट जी एस 410 तो यह इस सावर यह हेड़फोन के लिंक भी आपको डेस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी तो यहां हेडफोन के बारा में तो इस सेकेंड हेड़फोन के बारे में तो सेकेंड हेड़फोन ITYye Collaboration की तरफ से निकल किया राहा है अगर आपको anti sport की बारे में नहीं पता क्लैंदChristopika कंपनी है जो भाई e-sports के लिए headphone मनाता है मतलब अब आप लोगोंने देखा है PUBG का जो टूर्णमेंज होते हैं वो सारे टूर्णमेंज में प्लेयर जो headphone पहनते हो Ant e-sports से ज्यादा तर हो आते हैं तियार Ant e-sports के भी काफी ज्यादा brands हैं मतलब काफी ज्यादा headphones market में available हैं तो इसमें से H520W का headphone मेरे को सबसे ज्यादा पसंद आया मतलब Ant e-sports H520W वाला headphone तो यार मैंने ज्यादा से ज्यादा कोशिश है कि सबसे budget headphone में रखा जाए and सबसे best budget headphone हम देखें तो यह वाला एक budget headphone भी है तो यार price की बात करें तो price भी आपको description में मिला link से check कर सकते हैं आप लोग सारे amazon में आपको देखने को मिल जाएंगे चलिए बात करते आगे वाले and final हमारे favorite headphone के बारे मैं favorite नहीं बताऊंगा बापस से सारे headphone एक से बढ़के एक हैं लेकिन यार भई एक होता है न पसंद तो यार यह वाला मेरा पसंद दिला सबसे best headphone है तो यार यह headphone का नाम भई अपने company का नाम यार पहले मैं बता देता हूं यार यह headphone का company का नाम है ASR की बात करें तो ASR एक बिल्कुल gaming company है यह लोग हार्डवेर से बहले के रैम बगेरा सब कुछ बनाते हैं तो यार यह सार काफी बड़ा ब्रैंड है गेमिंग के बारे में तो यार इन लोगों का यह वाला जो headphone है यह specialized optimized gaming के लिए and gaming की बात करें तो इससे ही मैं गेम कहलता हूं इसका भी मैंने gameplay record किया जो की आई बटन में मैं दे दूंगा link तो यार वाला gameplay भी आप देख सकते हैं वहां से आपको पता चल जाएगा कि यार इस earphone का मतलब क्या कुछ अच्छे हैं कितनी easily आप इससे बाइल enemies को locate क करें पाएंगे वह आप gameplay देखे समझ जाएंगे तो बात करती इस earphone के बारे में इसार नेटरों के त्यार यह वाला earphone का link भी आपको description में देखने को मिल जाएगे यह भी budget earphone है मतलब earphone नहीं headphone है budget headphone है तो इसको भी आप लोग चेक आउट जरूर से कर लेना तो total हमने तीन ear तक video देखने के बाद आप लोग समझ चुके होंगे आपके लिए भाई कौन सा बहतरी होने वाला है तो यार आप लोग जरूर से खड़ीद लेना और आपकी gaming अब बस खड़ीदने के बाद देखना यार आपका gameplay कितना ज्यादा improve हो रहा है at least 3-4 गुना improve तो होने ही वाला आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना और सबसे इंपोर्टेंट बात यार आपके दोस्तों के साथ यह वीडियो जरूर से शेयर करना तक यार उन लोगों को भी अकर headphone या earphone कुछ खड़ीदना है तो उन लोगों को भी जादा help मिल सकें इस वीडियो को देखने के बाद तो यार प्लीज शेयर कर देना और आप लोगों को पसंद आयोगा चैनल पर नहीं तो आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज्यादा जरूरी है तो यार चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो आने वाले 100 दिनों सब्सक्राइब मैं बैक टू बैक वीडियो अफ्लोट करने का सिर्फ आप लोगों के लिए सो सी यू इन दे नेक्स्ट वीडियो तब तक लियार गुड़ बाई